डियर स्टूडेंट्स, आज हम फिर से आपके लिए CURRENT AFFAIRS सीरीज़ की पार्ट थर्टीन लेके आए हैं, जिसमें फिर से कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को रखा गया है। तो आइए हम एक एक करके उनको डिस्कस करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में स्थित एशिया के सबसे बड़े बायो सीएनजी प्लांट का वर्चुअल उद्घाटन फरवरी 2022 में किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश, जो कि ऑप्शन ए में है। मध्य प्रदेश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एशिया के सबसे बड़े बायो सीएनजी प्लांट का उद्घाटन किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केंद्र सरकार ने national national means cum merit scholarship को कितने वर्षों तक जारी रखने के लिए मंजूरी दी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पाँच। पाँच साल के लिए national means cum merit scholarship को बढ़ा दिया है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, देश की सबसे बड़ी कुश्ती अकादमी किस जगह बनाने के लिए रेलवे ने तीस दशमलव छिहत्तर करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? तो इसका राइट क्वेश्चन आंसर हो जाएगा दिल्ली, जो कि ऑप्शन बी में है। तो दिल्ली में देश की सबसे बड़ी कुश्ती अकादमी खुलने जा रही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केंद्र सरकार ने गैर अधिसूचित खाना बदोश अर्ध घुमंतु समुदाय के लिए कौन सी योजना शुरू की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सीड, ऑप्शन नंबर डी। इसका फुल फॉर्म है supporting entrepreneur for environmental and development. अगला क्वेश्चन देखते हैं, केंद्र सरकार ने पुलिस के आधुनिकीकरण या मॉडर्नाइजेशन योजना का विस्तार करते हुए पाँच वर्षों के लिए कितनी रकम को मंजूरी दी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छब्बीस हजार दो सौ पचहत्तर करोड़, जो कि ऑप्शन डी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, केंद्र सरकार ने ट्रांसजेंडर समुदाय और भिखारियों के लिए कौन सी योजना शुरू की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, smile. Transgender समुदाय और भिखारी के लिए केंद्र सरकार ने स्माइल योजना की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महाराष्ट्र सरकार ने राज्य में कैंसर की रोकथाम के लिए किस पहल की शुरुआत की है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा होप एक्सप्रेस। महाराष्ट्र सरकार ने कैंसर की रोकथाम के लिए होप एक्सप्रेस पहल की शुरुआत की है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मध्य प्रदेश कैबिनेट ने किस महापुरुष की एक सौ आठ फीट ऊंची प्रतिमा के निर्माण के लिए दो एक सौ इकतालीस दशमलव इक्यासी आठ एक यानी कि दो हज़ार एक सौ इकतालीस दशमलव आठ एक करोड़ रुपए की स्वीकृति दी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आचार्य शंकर। आचार्य शंकर की कितने फीट ऊंची प्रतिमा का निर्माण मध्य प्रदेश में होगा? 108 फीट ऊंची प्रतिमा का। अगला क्वेश्चन देखते हैं। रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ ने मानव तस्करी को रोकने के लिए कौन सा अभियान की शुरुआत की है? तो इसका आ, कौन सा अभियान है? इसमें ऑपरेशन आहट है। आरपीएफ ने ऑपरेशन आहट की शुरुआत मानव तस्करी रोकने के लिए किया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। केंद्र सरकार के ड्रोन सर्टिफिकेशन स्कीम के तहत कितने वजन वाले ड्रोन को रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 250 ग्राम से हल्के, ऑप्शन नंबर डी, कि मतलब जो ड्रोन 250 ग्राम से हल्के होंगे उनके रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। आदि बद्रीनाथ आदि बद्री बांध आदि बद्री बांध के निर्माण के लिए किन राज्यों ने 21 जनवरी 2022 को समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश और हरियाणा। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। जो आदि बद्री बांध है उसके निर्माण के लिए संयुक्त रूप से हिमाचल प्रदेश और हर, हरियाणा ने एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हिमाचल प्रदेश ने नई ऊर्जा की नीति जारी कर वर्ष 2030 तक विद्युत उत्पादन का कितना बढ़ाने का लक्ष्य रखा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दस हजार मेगावाट। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। जो हिमाचल प्रदेश है वो नई ऊर्जा नीति जारी करके जो विद्युत उत्पादन को दस हजार मेगावाट बढ़ाने का लक्ष्य रखा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देश के सबसे बड़े परमाणु संयंत्र का नाम बताएं जहां रूस ने जनवरी 2020 में छठा परमाणु रिएक्टर के निर्माण का काम शुरू किया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा के एन पी पी, जिसका नाम है कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट। तो कुडम, कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है यह देश का या इंडिया का सबसे बड़ा परमाणु संयंत्र है जो रूस की मदद से इसका निर्माण होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
केंद्र सरकार ने केंद्र सरकार ने कार में कितने एयरबैग एयरबैग अनिवार्य करने के ड्राफ्ट नोटिफिकेशन को मंजूरी दी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी छः। केंद्र सरकार ने कार में छः एयरबैग को अनिवार्य करने का ड्राफ्ट नोटिफिकेशन दिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जल मेट्रो परियोजना या वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट वाला भारत का पहला शहर कौन सा बना है? तो इसका राइट आंसर है कोच्चि। कोच्चि जो है यह जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर बना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने मार्च 2022 में रूस को तुरंत यूक्रेन में मिलिट्री ऑपरेशन को रोकने का आदेश दिया और फैसला सुनाने वालों में भारतीय जज का नाम बताएं। आखिर उसमें जो फैसला सुनाने में भारतीय जज कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जस्टिस दलबीर भंडारी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव की मार्च 2022 की मीटिंग में किस नए सदस्य देश ने हिस्सा लिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Mauritius. Mauritius ने कोलंबो सिक्योरिटी का सिक्योरिटी कॉन्क्लेव में हिस्सा लेने वाला सबसे नवीनतम सदस्य है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत ने यूएन की किस एजेंसी के साथ होस्ट कंट्री एग्रीमेंट साइन किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आईटीयू। इसका फुल फॉर्म है इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन। तो भारत ने इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन के साथ होस्ट कंट्री एग्रीमेंट साइन किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन के सचिवालय को सचिवालय को भारत में स्थापित करने के लिए सचिवालय को भारत में स्थापित करने के लिए मंजूरी फरवरी 2022 में दी है? तो इसका राइट आंसर है option number B G twenty. जो जी ट्वेंटी है उसको भारत में स्थापित करने के लिए केंद्रीय केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सहमति दे दी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी आईओसी 2023 सत्र की मेजबानी भारत का कौन शहर करेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मुंबई, जो ऑप्शन ए में है। मतलब इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का जो मेजबानी करेगा वो भारत का मुंबई शहर करेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत ने पहली बार किस संगठन के सचिवालय को सांप्रदायिक मानसिकता वाला बताया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ओआईसी, जिसका फुल फॉर्म है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉरपोरेशन।
तो जो ओआईसी है इसको भारत ने पहली बार सांप्रदायिक मानसिकता वाला बताया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने सभी तरह की तंबाकू का इस्तेमाल छोड़ने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, क्विट टोबैको। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन ने तंबाकू के इस्तेमाल को छोड़ने के लिए क्विट टोबैको नामक ऐप लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पहली बार हुए भारत मध्य एशिया शिखर सम्मेलन में भारत सहित किस देश के राष्ट्र प्रमुख ने हिस्सा लिया है? तो जो भारत मध्य एशिया शिखर सम्मेलन हुआ था इसमें जो देश लिखे हैं सभी देशों ने हिस्सा लिया था, जैसे कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, तजाकिस्तान और किर्गिस्तान। तो टोटल कितने हो गए? पांच देश। इन पांच देशों ने भारत मध्य एशिया शिखर सम्मेलन में इन पांच देशों के राष्ट्र प्रमुख ने हिस्सा लिया था। तो इसलिए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यूएनडीपी ने किस यूट्यूबर को भारत का पहला युवा जलवायु चैंपियनशिप घोषित किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Prajakta Koli, option number B. प्रजक, प्राजक्ता कोली को यूट्यूबर ने यूट्यूबर को भारत का पहला युवा जलवायु चैंपियनशिप घोषित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। जनवरी 2022 में यूएनएससी की आतंकवाद निरोधी आतंकवाद विरोधी सम, समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा T S Tirumurti, option number B. T S Tirumurti को आतंकवाद विरोधी समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। शंघाई सहयोग संगठन का नया महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो इसमें हो जाएगा Zhang Ming, option number A. Zhang Ming को शंघाई सहयोग संगठन का महासचिव नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दुनिया में पहली बार युद्ध में हाइपरसोनिक मिसाइल से हमला करने वाला कौन सा देश है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, रूस। रूस ने पहली बार हाइपरसोनिक मिसाइल का प्रयोग किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। केंद्र सरकार ने यूक्रेन में मौजूद इंडियन असेंबली को अस्थायी रूप से किस देश में शिफ्ट किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पोलैंड, ऑप्शन नंबर सी। क्योंकि अभी रूस और यूक्रेन का युद्ध तो चल ही रहा है, तो इसलिए भारत ने अपने इंडियन एम्बेसी को अस्थायी रूप से पोलैंड में स्थानांतरित कर दिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
वर्ल्ड बैंक ने युद्धग्रस्त यूक्रेन को कितनी रकम के कर्ज और अनुदान के पैकेज को मार्च 2022 में देने की मंजूरी दी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 723 मिलियन डॉलर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ ने यूक्रेन के लिए इमरजेंसी फाइनेंसिंग के तहत कितने अरब डॉलर के फंड की मंजूरी दी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1.4 अरब डॉलर, ऑप्शन नंबर ए। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने इमरजेंसी फाइनेंसिंग के लिए यूक्रेन को 1.4 अरब डॉलर का सहयोग दिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। रूस यूक्रेन जंग के बीच रूस ने किस देश के लिए रॉकेट इंजन की सप्लाई पर रोक लगा दी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अमेरिका, जो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यूक्रेन संकट पर भारत, अमेरिका और किस देशों ने मार्च 2022 में क्वाड समूह की बैठक की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जापान और Australia, option number C. Quad समूह की बैठक जो हाल ही में यूक्रेन संकट पर भारत और अमेरिका के साथ साथ जापान और ऑस्ट्रेलिया ने किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। रूसी सैनिकों ने लड़ने के लिए यूक्रेन की डिफेंस मिनिस्ट्री ने नागरिकों को कौन सा वेपन बनाने के निर्देश दिए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Molotov cocktail, option number C. अगला क्वेश्चन देखते हैं। यूक्रेन में रूस रूस के सैन्य कार्रवाई से मानवाधिकार हनन की जांच के लिए अंतर्राष्ट्रीय आयोग बनाने का फैसला किसने लिया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यूएनएचआरसी, यानी कि United Nation human human right council. ठीक है, United Nation human right council ने मानवाधिकार हनन की जांच के लिए अंतर्राष्ट्रीय आयोग बनाने का फैसला लिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यूरोप के सबसे बड़े न्यूक्लियर पावर प्लांट जो कि यूक्रेन में स्थित था का नाम बताएं जिस पर कब्जे के दौरान आग लग गई थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Zaporizhzhia nuclear power plant, option number A. ये हमारा आज का अंतिम प्रश्न था। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में हम और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे।